हैं AK model of economic growth, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जीडीपी का। और इसमें जो भी मैं मेन पॉइंट्स बात करूँगी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि उनमें से ही एग्ज़ाम आने वाला है, उनमें से ही क्वेश्चन पुट होंगे, उनसे बाहर नहीं आएंगे, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। और लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, एमसीक्यू करेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और पिछले एग्ज़ाम्स में हर बार नेट में वो वाले ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि मैंने लास्ट में मेंशन किए हुए हैं, तो वो लास्ट में जाके डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम AK model के बारे में रीड आउट कर लेते हैं कि AK model क्या था, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि एंडोजीनियस फैक्टर क्या होते हैं और एक्सोजीनियस फैक्टर क्या होते हैं, क्योंकि ये जो जीडीपी में थ्योरीज बनी हुई है उनमें जो मोस्ट हम बात करें अजम्पशंस की बात करें तो वो अपने मॉडल में एंडोजीनियस फैक्टर को लेके चलते हैं या फिर एक्सोजीनियस फैक्टर्स को लेके चलते हैं। तो सोलो मॉडल की बार बात करें या हैरोड डोमर मॉडल की बात करें तो उन्होंने एक्सोजीनियस फैक्टर्स की बात की है। AK model ने क्या किया है, लॉन्ग टर्म ग्रोथ की बात ही इसने की है, बट इसमें मेन जो अजम्पशन है वो क्या है कि एंडोजीनियस फैक्टर्स की बात की है। एंडोजीनियस फैक्टर कौन से होते हैं, जो कि इंटरनली प्रोडक्शन को प्रभावित करते हैं। इंटरनली प्रभावित करने का मतलब क्या होता है, जो बाहरी फैक्टर्स होते हैं उनका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता प्रोडक्शन के ऊपर, सिर्फ और सिर्फ क्या होते हैं, जो प्रोडक्शन को अंदरूनी फैक्टर होते हैं, इंटरनल फैक्टर्स होते हैं, वो ही प्रोडक्शन को प्रभावित करते हैं। Predict the economic growth like production, diminishing return of capital, saving rates, income, production, employment, saving, investment and technological variable to determinate economic growth, जो कि सिर्फ इंटरनली फैक्टर होते हैं, ठीक है, जो कि इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रभावित करते हैं। These are internal causes affect the economic growth. अंदरूनी कारण होते हैं जो कि इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रभावित करते हैं, क्योंकि वो प्रोडक्शन को प्रभावित करेंगे, उससे इनकम प्रभावित होगी और इनकम का मतलब है जीडीपी प्रभावित होगी, ठीक है। तो इंटरनली फैक्टर होते हैं, इंटरनली और एक्सटर्नल का मतलब होता है कि बाहरी फैक्टर, जैसे पॉपुलेशन का प्रभाव पड़ना, सेविंग रेट का प्रभाव पड़ना, वो क्या होते हैं, वो बाहरी फैक्टर्स होते हैं जो कि प्रोडक्शन को काफ़ी प्रभावित करते हैं। तो हमने सबसे पहले एंडोजीनियस फैक्टर की बात करनी है, जो कि AK model इसके ऊपर ही डिपेंड है कि एंडोजीनियस जो फैक्टर्स हैं वो क्या करते हैं, जीडीपी को प्रभावित करते हैं, प्रोडक्शन को प्रभावित करते हैं। उसके बाद हम लोग मीनिंग कर लेते हैं एक्सोजीनियस क्या होते हैं। एक्सटर्नल फैक्टर्स, वो वाले factor to predict the economic growth like rate of technological advancement, saving rate, population, technological knowledge etcetera. मतलब कि क्या होता है कि पॉपुलेशन का भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, टेक्नोलॉजी का भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। तो इन फैक्टर्स के ऊपर क्या होता है, कोई भी अगर हम बात करें कंट्रोल नहीं होता, तो जिन फैक्टर्स के ऊपर कंट्रोल नहीं होता उस वो कौन से फैक्टर्स होते हैं, एक्सोजीनियस फैक्टर। अब बात ये आती है कि देखिए पहले वाले जो मॉडल्स थे, जैसे सोलो मॉडल की बात कर लेते हैं, उन्होंने बोला कि जो एक्सोजीनियस फैक्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, जीडीपी को प्रभावित करते हैं, ग्रोथ रेट को प्रभावित करते हैं। तो बात ये आती है, क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि दो अलग-अलग कंट्रीज़ की बात कर लेते हैं, तो एक डेवलप्ड कंट्री है, एक अंडर डेवलप्ड कंट्री है, तो वहाँ पे जो ग्रोथ रेट है वो सेम नहीं होता। अब बात ये क्वेश्चन ये आता है कि देखिए वहाँ पे भी टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है, लेबर का यूज़ हो रहा है, प्रोडक्शन हो रही है, तो फिर क्वेश्चन यहाँ पे पुट होता है कि एक देश डेवलप क्यों है और एक अंडर डेवलप्ड कंट्री क्यों है, क्योंकि ग्रोथ रेट में इस तरह से क्या किस तरह से प्रभावित कर रही है कि वो वाली ग्रोथ रेट मिल ही नहीं रही है। तो एक देश तो काफ़ी डेवलप्ड है और एक अंडर डेवलप्ड है, तो क्वेश्चन राइज होता है कि फैक्टर तो दोनों में सेम ही प्रभावित कर रहे हैं प्रोडक्शन को, फिर एक में जो ग्रोथ रेट है या इनकम की बात करें वो क्यों डिमिनिश होती जा रही है, क्यों कम होती जा रही है। तो क्या होता है कि जो बाहरी फैक्टर्स होते हैं उनके अलावा इंटरनल फैक्टर्स भी होते हैं जो कि प्रोडक्शन को प्रभावित करते हैं। अब वो इंटरनल फैक्टर होते कौन से हैं, जैसे कि इनकम हो गया, प्रोडक्शन हो गया, employment हो गया, सेविंग हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, और मेन जो कॉन्सेप्ट है नॉलेज का, वो भी प्रभावित करती है ना, उसकी वजह से इनकम के ऊपर प्रभाव पड़ता है और उससे क्या होता है, इनकम के ऊपर प्रभाव पड़ता है। क्योंकि देखिए दोनों देश है, दोनों में सेम प्रोडक्शन मेथड यूज़ हो रहा है, फिर भी क्या होता है एक में ग्रोथ रेट बहुत हाई जा रही है और एक में लो होती जा रही है, और दोनों की जो हम बात करें ग्रोथ रेट की वो डिफरेंट डिफरेंट होती है अलग अलग कंट्रीज़ में। मतलब क्या होता है, एक्सोजीनियस फैक्टर प्रभावित कर रहे हैं फिर भी दोनों में डिफरेंस है ना। तो क्या होता है कि क्वेश्चन यहाँ पे जो है उसका आंसर यहीं पे मिल पाता है कि जो इंटरनल फैक्टर होते हैं वो भी प्रभावित करते हैं प्रोडक्शन को, ठीक है। तो इसलिए उनमें जो ग्रोथ रेट है वो अलग-अलग होती है, इसलिए एक देश काफ़ी रिच भी होता है और एक काफ़ी गरीब होता है, मतलब कि अंडर डेवलप्ड होता है। सो वो वाले फैक्टर्स जो कि अंदरूनी तौर पे प्रभावित करते हैं वो एंडोजीनियस फैक्टर होते हैं, और AK model के अंदर एंडोजीनियस फैक्टर के बारे में बताया गया है। लॉन्ग टर्म ग्रोथ रेट होगी, ठीक है, बट एंडोजीनियस फैक्टर्स होते हैं, इंटरनल फैक्टर्स ऐसे होते हैं जो कि क्या करते हैं, ग्रोथ रेट को प्रभावित करते रहते हैं। तो क्या होता है कि एंडोजीनियस में इनकम हो गई, ठीक है, तो वो लेबर्स के अकॉर्डिंग बात करें या फिर इनकम अलग अलग होती है, employment का लेवल हो गया, सेविंग हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, नॉलेज हो गया, तो वो क्या करते हैं इंटरनल तौर पे जो क्या है प्रोडक्शन को प्रभावित करे, करते रहते हैं। तो ये तो था मीनिंग कि एंडोजीनियस फैक्टर कौन से होते हैं और एक्सोजीनियस फैक्टर कौन से होते हैं। तो एक्सोजीनियस सोलो मॉडल हो गया, हैरोड डोमर मॉडल हो गया, तो उन्होंने क्या किया था, एक्सोजीनियस फैक्टर्स की बात की थी बट जो AK model है उन्होंने एंडोजीनियस फैक्टर की बात की है जो कि ग्रोथ रेट को प्रभावित करते हैं। अब बात कर लेते हैं AK model होता क्या है। तो ये एक सिंपलेस्ट वर्जन है, simplest version of the endogenous growth model. Endogenous growth model को लेके चला था और काफ़ी सिंपलेस्ट फॉर्म इन्होंने डिफाइन किया है, क्योंकि ये जो है cobb-douglus production function है उसके ऊपर ही डिफाइन किया गया, उसकी तरह ही है। The simplest version of the endogenous growth model call AK model. The main property of endogenous growth model is the absence, absence of diminishing return to capital. Most important line, यहाँ पे क्या होता है, diminishing return हमें नहीं मिलते, एब्सेंस होता है। सोलो मॉडल में क्या था, diminishing return मिलते हैं। जैसे जैसे लेबर और capital के रेशो को इंक्रीज किया जाता है तो उससे क्या होता है, एक लेवल के बाद जाके जो diminishing return है वो मिलने स्टार्ट हो जाते हैं। बट AK model में क्या होता है, देखिए यहाँ पे हम आगे जाके थोड़ा सा डिफाइन करेंगे कि ये होता क्यों है, क्योंकि diminishing return तो इसमें भी अप्लाई होंगे, बट वो कौन से फैक्टर्स हैं जो कि diminishing return को ख़त्म कर देते हैं और इंक्रीजिंग रिटर्न मिलते रहते हैं। तो इस मॉडल में जो जम्पशन है वो कांस्टेंट रिटर्न की लेके चलते हैं। तो क्या होता है कि इसमें एब्सेंस होती है diminishing return की, without diminishing return is express. तो इस तरह से किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं AK model को, Y is equal to A K. Y means की income output is equal to A K. K का मतलब क्या होता है, के का मतलब लेबर और capital की रेशियो कितनी ले रहे हैं, ए का मतलब टोटल प्रोडक्शन कितनी हो रही है, जो कि वो वाले फैक्टर्स भी इसमें इंक्लूड होते हैं जिनको इस मॉडल में शो नहीं किया गया है। तो उससे प्रोडक्शन के ऊपर प्रभाव क्या पड़ता है। तो ए का मतलब कि प्रोडक्शन कितनी हो रही है, के का मतलब लेबर आउटपुट, लेबर और capital की रेशियो कितनी है। Investment in human capital, innovation and knowledge are significant contribution to economic growth. AK model में सबसे इंपॉर्टेंट बातें कौन सी थी कि ह्यूमन capital को लेके चलते हैं जो कि diminishing return को ख़त्म करते हैं। इनोवेशन का बहुत बड़ा रोल है और नॉलेज का मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है। Are significant contribution to economic growth. These are called endogenous because here economic growth is affected by internal factor like learning, knowledge, innovation. मतलब कि बहुत बड़ा रोल किसका है, जो कौन से फैक्टर्स हैं AK model के अंदर जो कि प्रोडक्शन को प्रभावित करते हैं। नॉलेज की बात कर लेते हैं, इनोवेशन की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो ये वाले फैक्टर्स होते हैं जो इंटरनली जो है प्रोडक्शन को प्रभावित करते रहते हैं, ठीक है। क्योंकि फिर से वही क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। एंडोजीनियस का मतलब क्या होता है, बाहरी फैक्टर। अब दो देश हैं मान के चलिए, तो बाहरी फैक्टर्स तो सेम होते हैं ना, फिर भी क्या होता है ग्रोथ रेट अलग-अलग होती है, किसी देश की बहुत ज़्यादा होती है, किसी देश की बहुत कम होती है। तो AK model में क्या शो किया गया है कि ये क्यों होता है, उस जो उस क्वेश्चन का आंसर AK model में मिला था कि ऐसा होता क्यों है। तो वो होता क्यों है, क्योंकि इंटरनली फैक्टर्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, ग्रोथ रेट को प्रभावित करते रहते हैं।
तो इसकी कुछ अजम्पशंस हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो देख लेते हैं। कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल मिलते हैं एक तो, ठीक है, तो एक क्वेश्चन तो यहीं से बन गया। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ capital क्या होती है, कांस्टेंट होती है। तो इसको किस तरह से हम लिख, लिख सकते हैं, D Y divide by D K. तो डेरिवेटिव वाला चैप्टर किया होगा, तो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी का मतलब होता है चेंज आना, capital, अ, capital प्रोडक्टिविटी में चेंज आना। तो हम लोग इसे इस तरह से डिनोट कर सकते हैं और इसे फिर ए से डिनोट कर लिया, और जो ए है वो ग्रेटर देन जीरो है, इसका मतलब क्या है, पॉजिटिव है, नेगेटिव तो है नहीं, पॉजिटिव है क्योंकि diminishing return तो मिल नहीं रहे हैं। सो क्या है वो पॉजिटिव है बट कांस्टेंट रिटर्न मिल रहे हैं, ठीक है। तो इसमें एजम्पशन लेके चलते हैं, जो रिटर्न है वो कांस्टेंट मिल रहे हैं। अब कांस्टेंट का मतलब क्या होता है, इनकम है, ठीक है, हम बात कर लेते हैं जैसे इनकम है is the factor of function of labour और capital की बात कर लेते हैं, ठीक है। अगर हम लोग लेबर को डबल कर देते हैं, capital को भी डबल कर देते हैं, ठीक है, इन दोनों को अगर हम लोग डबल करेंगे तो जो प्रोडक्शन की बात करें या इनकम की बात करें वो भी डबल हो जाती है। तो इसे बोलते हैं कांस्टेंट रिटर्न मिलना। कांस्टेंट का मतलब जितना यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ उतना ही यहाँ पे इंक्रीमेंट हो गया है, वो होता है कांस्टेंट रिटर्न मिलना। तो ये मान्यता किसमें थी, AK model में कांस्टेंट रिटर्न की थी। Take-, अ, technical knowledge constant, close economy होगी, क्लोज का मतलब गवर्नमेंट का इंटरफेयर नहीं होगा, फुल एम्प्लॉयमेंट होगा। सो इकोनॉमिक ग्रोथ क्या है, लॉन्ग रन में हमें क्या मिलेगी, इकोनॉमिक ग्रोथ मिलेगी। सो देखिए कितने इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट मिल गए, इनसे बाहर क्वेश्चंस नहीं आते, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, और मैं लास्ट में जो क्वेश्चन बताऊंगी वहाँ से आपको प्रॉपरली क्लियर हो जाएगा, इनसे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। तो जो भी लास्ट तक वीडियो को अच्छे से सुनना, जो भी कॉन्सेप्ट बताऊंगी उनसे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं बनेगा, ठीक है, फिर से रिपीट कर रही हूँ। तो ध्यान से सुनने के बाद आप अपने आप क्वेश्चन करोगे और कोई डाउट नहीं रहने वाला इस मॉडल के बाद। The AK model of economic growth is an endogenous growth model used in their of economic growth. AK model of economic growth model is the absence of diminishing return. Diminishing return नहीं होंगे। अब ये जो diminishing return है अच्छे से डिफाइन करूंगी क्यों नहीं मिलते। देखिए एब्सेंस नहीं होती, diminishing return तो होते हैं, वो बात नहीं है diminishing return नहीं होते, बट वो खत्म हो जाते हैं, ठीक है, आगे डिस्कस करते हैं उसको प्रॉपरली थ्योरम के साथ। AK model use a linear model. AK जो मॉडल है वो क्या है, linear model है, where output is linear function of capital like cobb Douglas production function. ये इस पे भी आप लेक्चर डिफाइन करेंगे, इस पे भी एक लेक्चर बनाऊंगी मैं, cobb-douglus production function क्या होता है। बट आपने रीड आउट किया होगा, production is equal to A is equal to K की पावर अल्फा, एल की पावर बीटा। ये linear production function था, उसमें भी क्या था, कांस्टेंट रिटर्न मिलते हैं। ए प्लस बी मतलब alpha plus beta is equal to one, मतलब कि कांस्टेंट रिटर्न मिलते हैं। ए का मतलब क्या होता है, टोटल प्रोडक्टिविटी, के का मतलब क्या है यहाँ पे capital, और एल क्या है लेबर, और जो अल्फा बीटा है, सॉरी मैंने अल्फा और बीटा को ए और बी से डिनोट किया है, एक ही बात है।
ए और बी का मतलब आउटपुट इलास्टिसिटी कितनी हो रही है। उसके बाद AK model के according Y is equal to A K, K का मतलब physical capital and human capital, ठीक है, फिजिकल कैपिटल और ह्यूमन कैपिटल हम लोग कितनी यूज़ कर रहे हैं, और जो ए है वो क्या है, वो हमारा पॉजिटिव है। ग्रोथ रेट कैपिटल की बात कर लेते हैं, ग्रोथ रेट कैसे होती है, तो आउटपुट में चेंज किसके बराबर होता है, एस वाई, मतलब कि इनकम का वो पार्ट जो हम लोग सेव कर रहे हैं, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेविंग, क्योंकि जो AK model है वो Keynesian मॉडल के ऊपर भी थोड़ा बहुत आधारित है। सो जो प्रोडक्शन में चेंज है वो किसके बराबर है, एस वाई। एस वाई का मतलब क्या होता है, आउटपुट, अ, इनकम का वो पार्ट जो हम लोग क्या करते हैं, सेव करते हैं, marginal propensity to saving minus depreciation, मतलब कि डिमिनिश, अ, डेप्रिसिएशन भी होगा, घिसावट भी होगी, उसको हम लोग माइनस करेंगे तो वो किसके बराबर होगा, चेंज इन आउटपुट। या हम बात करें ग्रोथ रेट ऑफ capital, तो ग्रोथ रेट ऑफ capital किसके बराबर है कि हम लोग इनकम का कितना पार्ट है वो सेव कर रहे हैं और उसमें से डेप्रिसिएशन को माइनस कर रहे हैं, क्योंकि इसमें जो है ह्यूमन कैपिटल को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है। सो हम लोग डेप्रिसिएशन को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। उसके बाद मैथ-, मैथमेटिक्स में हम लोग क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर लेवल तक जाने के लिए हम लोग मल्टीप्लाई और डिवाइड वगैरह आराम से कर सकते हैं ना। तो इस थ्योरम को हम लोग करने के लिए क्या करेंगे, दोनों साइडों में क्या करेंगे, के से डिवाइड कर देंगे। जब हमने के से डिवाइड कर दिया तो हमारे पास ग्रोथ मॉडल क्या बन गया, change in K divide by K, S Y divide by K minus depreciation K divide by K. तो यहाँ से जो है हम लोग के को के से कट नहीं करेंगे, सेम रहने देते हैं। और यहाँ पे जाके क्या करेंगे, जो y की वैल्यू है, यहाँ पे जो y की वैल्यू है वो यहाँ से ए के पुट करेंगे, ठीक है। तो ए के पुट कर दिया डिवाइड बाय के और एस के डिवाइड बाय के, ये भी सेम है हमारे पास। यहाँ से जो है के से के कैंसिल हो गया, यहाँ से भी के से के कैंसिल हो गया, तो हमारे पास जो, अ, ग्रोथ रेट ऑफ capital किसके बराबर आ गया, एस ए माइनस डेप्रिसिएशन। तो एस ए का मतलब क्या होता है कि जो सेविंग है, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेविंग है आउटपुट के अकॉर्डिंग, वो हमारी क्या होती है, ग्रेटर देन, अ, डेप्रिसिएशन। क्योंकि देखिए डेप्रिसिएशन से ग्रेटर होगी तभी हम बोल सकते हैं ना कि लॉन्ग टाइम में जाके ग्रोथ रेट होगी, क्योंकि इसमें जो है diminishing return लागू नहीं होते। सो इसमें जो है हमारी ग्रोथ रेट है वो ग्रेटर देन है डेप्रिसिएशन से, डेप्रिसिएशन से ग्रेटर होगी तभी ग्रोथ रेट इंक्रीज होगी ना।
उसके बाद मॉडल को और थोड़ा सा डिफाइन करते हैं। क्या होता है कि जो ग्रोथ रेट है वो इसके बराबर है, और हमें पता है जो हमारी एस, सॉरी यहाँ पे हमने थोड़ा सा गलत लिख दिया, इसको काट के सेट कर लेना। जो हमारा एस ए है वो ग्रेटर देन क्या होता है, डेप्रिसिएशन से ग्रेटर होता है, क्योंकि इसमें क्या मिलती है हमें, कॉन्टिन्यूस ग्रोथ रेट मिलती है। फिजिकल capital भी इंक्रीज होगी, ह्यूमन capital भी इंक्रीज होगी, क्योंकि यहाँ पे जो है इन दोनों के कारण क्या होता है, diminishing return लागू नहीं होते। अब इसको अच्छे से सुन लेना, ठीक है, मैंने सब कुछ लिखा नहीं है, अच्छे से सुन लेना। फिर से स्टार्ट करते हैं। जो एस ए है वो ग्रेटर देन सेविंग है, और सेविंग और हम बात करें सेविंग और इन्वेस्टमेंट के ऊपर ही हमारा ग्रोथ मॉडल चलता है। सोलो मॉडल में क्या होता है, सोलो मॉडल में भी सेविंग इंक्रीज होगी, इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होगी, बट जो सेविंग इंक्रीज होगी वो टेम्परेरी होगी। सो सोलो मॉडल में बोला गया सेविंग भी इंक्रीज होगी, ग्रोथ रेट भी इंक्रीज होगी, बट वो क्या होगी, टेम्परेरी होगी। अब टेम्परेरी क्यों होगी, क्योंकि उसमें क्या होता है, diminishing return लागू होते हैं। तो diminishing return लागू होने का मतलब क्या होता है कि जो ग्रोथ रेट है वो इंक्रीज होते एक लेवल के बाद क्या होती है, डिमिनिशिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। सो उसमें क्या होता है, उसमें जो है टेम्परेरी ग्रोथ रेट होती है। और AK model में क्या होता है, फिजिकल capital भी इंक्रीज होती है, ह्यूमन capital भी इंक्रीज होती है। सो इसमें diminishing return लागू नहीं होते, और सेविंग और इन्वेस्टमेंट इसमें भी इंक्रीज होंगे, बट वो क्या होती है, कॉन्टिन्यूस ग्रोथ रेट होती है और परमानेंट ग्रोथ रेट होती है। तो यहाँ से पॉइंट नोट कर लेना, यहाँ से क्लियरिटी हो जाएगी कि सोलो मॉडल में क्या था और AK model में क्या डिफरेंस था। तो थोड़ा सा और डिफाइन कर लेते हैं, यहाँ से फिजिकल capital की बात कर लेते हैं, ह्यूमन capital की बात कर लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, diminishing return लागू होते हैं। फिजिकल capital में क्या होता है, diminishing return लागू होते हैं, और ह्यूमन capital में क्या होता है, इंक्रीजिंग रिटर्न लागू होते हैं। अब ह्यूमन capital में इंक्रीजिंग रिटर्न क्यों लागू होते हैं, क्योंकि यहाँ पे नॉलेज इंक्रीज होती है, ठीक है। इंटर जो इन्वेस्टमेंट होती है, रिसर्च होती है, उसके कारण क्या होता है, नॉलेज में इंक्रीमेंट होता है, और नॉलेज के कारण क्या होता है, यहाँ पे हमें इंक्रीजिंग रिटर्न मिलते हैं और यहाँ पे डिक्रीजिंग रिटर्न मिलते हैं। तो ग्रोथ रेट में आपने सुना होगा, हम हम लोग दो मॉडल की बात कर लेते हैं, ठीक है। दो मॉडल कौन से होते हैं, एक तो होता है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, दूसरा होता है रिसर्च यूनिवर्सिटीज़। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का मतलब जहाँ पे गुड्स प्रोड्यूस होते हैं, और रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ में क्या होता है, इंक्रीजिंग रिटर्न लागू होते हैं, क्योंकि फैक्टर प्रोड्यूस कर, करते हैं ना, तो नॉलेज का यूज़ किया जाता है। रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ में क्या होता है, नॉलेज का यूज़ किया जाता है, नॉलेज के अकॉर्डिंग सब कुछ होता है। और इसमें क्या होता है, गुड्स प्रोड्यूस की जाती हैं। तो हमारा जो production function है वो क्या बनेगा, Y is equal to function of K वन माइनस यू एल। इसका मतलब क्या हुआ, कुछ लेबर्स का यूज़ है वो नॉलेज, नॉलेज प्रोड्यूस करने में लगा हुआ है और कुछ लेबर का पार्ट क्या है गुड्स प्रोड्यूस करने में लगा हुआ है, मतलब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में लगा हुआ है, और कुछ जो लेबर का पार्ट है वो रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ में लगा हुआ है। इससे क्या होता है, जो हमारी आउटपुट है गुड्स का भी प्रोडक्शन होगा उसमें और नॉलेज में भी इंक्रीमेंट होता रहेगा, मतलब कि नॉलेज प्रोड्यूस कर रही है कुछ लेबर, क्या कर रही है, नॉलेज प्रोड्यूस कर रही है। तो वन माइनस यू जो लेबर है वो manufacturing, one minus U manufacturing sectors में जो गुड्स प्रोड्यूस कर रही है ना उसमें चली गई है। तो क्या होता है, increase the efficiency of knowledge, ठीक है। तो जो लेबर की एफिशिएंसी है वो नॉलेज से बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट होती है, क्योंकि वो रिसर्च में लगी होती है, मीन्स नॉलेज बनाने में लगी होती है। तो क्या होता है कि देखिए diminishing return, हमने बात की थी ह्यूमन कैप, फिजिकल capital और ह्यूमन capital. तो क्या होता है, diminishing return भी आ रहे हैं और इंक्रीजिंग रिटर्न भी आ रहे हैं। तो इंक्रीजिंग रिटर्न ने क्या किया, diminishing return की जो वैल्यू थी उसको ख़त्म कर दिया और इंक्रीजिंग रिटर्न इंक्रीज हो रहे हैं। सो बात करने वाले क्या है यहाँ पे, एक, एक साइड क्या आ रहे हैं, diminishing return आ रहे हैं, एक साइड इंक्रीजिंग रिटर्न आ रहे हैं। तो इसको ऑफसेट करके इंक्रीजिंग रिटर्न इंक्रीज होते हैं। सो यहाँ पे क्या होता है, हमें कांस्टेंट रिटर्न मिलते हैं, कांस्टेंट रिटर्न मिलते हैं cobb-douglus production function की तरह। तो यहाँ पे ऑल ओवर हम फिर से रिपीट कर लेते हैं, AK model क्या है, AK model में क्या होता है, diminishing return जो है वो लागू नहीं होते, एब्सेंस होती है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि diminishing return क्यों नहीं लागू होते। देखिए diminishing return तो मिलते हैं, बट वो इंक्रीजिंग रिटर्न क्या कर देते हैं, diminishing return को ऑफ सेट कर देते हैं, ठीक है, ऑफ सेट कर देते हैं। और इसमें जो है AK model की अगर हम बात करें तो लेबर और capital की रेशियो है उसके अकॉर्डिंग प्रोडक्शन होगा। नॉलेज के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है, ठीक है, क्योंकि रिसर्च जो यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पे नॉलेज भी प्रोड्यूस हो रही है और कुछ लेबर का जो पार्ट है वो गुड्स भी प्रोड्यूस कर रहा है। सेविंग और इन्वेस्टमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है इस मॉडल के ऊपर। कॉन्टीन्यूस ग्रोथ होगी क्योंकि सेविंग भी इंक्रीज हो रही है, इन्वेस्टमेंट भी इंक्रीज हो रही है, बट ये क्या है, परमानेंट है, ठीक है, परमानेंट ग्रोथ हो रही है, लॉन्ग टाइम में जाके परमानेंट ग्रोथ रेट मिलेगी, diminishing return इसमें लागू नहीं होंगे। सो ये था AK model. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चंस करते हैं इससे रिलेटेड। तो सबसे पहले आप अपना आंसर देखोगे, मुझे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि आप ना अपने आप सारे क्वेश्चन आराम से कर लोगे, क्योंकि मॉडल को अगर अच्छे से समझ लिया तो क्वेश्चन भी आराम से समझ में आ जाएगा। और उससे पहले रिक्वेस्ट है, अगर आपको समझ में आ गया तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, ताकि मुझे मोटिवेट मिले कि हाँ भाई आपको समझ में आ गया, क्योंकि मुझे कुछ तो फीडबैक मिलना चाहिए ना, ठीक है। क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं।
ए के एक की property of A K model, A K model की कौन सी प्रॉपर्टी है? Absence of diminishing return, देख, देख लो, पता चल गया ना देखते ही, diminishing return लागू नहीं होते, इसमें एब्सेंस होती है। अब फिर से <laughs> टॉपिक बताना पड़ेगा। देखिए diminishing return लागू तो होते हैं बट वो diminishing return खत्म हो जाते हैं क्योंकि नॉलेज भी प्रोड्यूस हो रही है ना, तो वो क्या करते हैं उसको ख़त्म कर देती है डिमिनिशिंग को। उसके बाद आगे तो पढ़ने की वैसे ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि देखिए इसमें ये तो है नहीं ए सही है कि बी सही है, बी है या ए है, है ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ हमें की प्रॉपर्टी उठानी है, तो ये तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट की, अ, प्रॉपर्टी है अगर AK model की बात करें तो। बाकी चलो रीड आउट कर लीजिए। कहते इस, अ, sustain does of automatic investment, कोई बात नहीं की इसमें, कंपाउंड इकोनॉमिक सिस्टम की कोई बात नहीं की, high probability of the poor economy to catch up with the developed economics, ऐसा कुछ भी इसमें बात नहीं की। मतलब मी, अ, मेन जो की प्रॉपर्टी वो कौन सी है, diminishing return इसमें लागू नहीं होते। सेकंड क्वेश्चन है इसमें, कहते हैं AK model is endogenous model, बिल्कुल राइट है, एंडोजीनियस है। This is due to absence diminishing, ये भी बिल्कुल राइट है। देखिए एंडोजीनियस है मतलब कि नॉलेज भी प्रोड्यूस हो रही है, नॉलेज भी इफेक्ट करेगी, इन्वेस्टमेंट भी इफेक्ट करेगी, सो ये इसकी एक्सप्लेनेशन भी है। सो इसका जो ए ऑप्शन है बिल्कुल राइट है। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं 45 क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, which of the following statement about AK model growth, कौन सी स्टेटमेंट इसमें फॉल्स है? तो फॉल्स की अगर हम बात करें, this is a part of endogenous growth theory, बिल्कुल सही है। The model assume that increase in the physical stock of capital will shift the production function, हाँ भाई फिजिकल capital में भी इंक्रीमेंट होगा। कहते हैं कि इसमें diminishing return लागू होते हैं, देखिए ये तो बिल्कुल गलत है कि फैक्ट्री इसका था कि diminishing return लागू नहीं होते, तो इसका जो सी ऑप्शन है वो मीन्स कि राइट है, राइट का मीन्स कि इसके अकॉर्डिंग क्या है, फॉल्स है। उसके बाद बात कर लेते हैं 21, which of the following is are true, AK model के अकॉर्डिंग कौन सा ट्रू है? तो इसमें जो है the assume constant saving rate, ठीक है, ये भी सही है। The saving rate exogenously determinate, हाँ जी सेविंग रेट है जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो एक्सोजीनियस मान के चलता है AK model कि, और ये वाले फैक्टर्स क्या करते हैं, प्रोडक्शन को प्रभावित नहीं करते। The marginal product of capital is diminishing as output, ये गलत है, अभी diminishing return लागू नहीं होते। तो ये दोनों बातें ए और जो बी पार्ट है दोनों सही है। सेविंग रेट को कांस्टेंट लेके चलता है क्योंकि वो एक्सोजीनियस है, क्योंकि AK model में एक्सोजीनियस फैक्टर्स की बात नहीं की गई है, एंडोजीनियस फैक्टर लेके चलेंगे। तो जो सेविंग रेट है वो एक्सोजीनियस है और एक्सोजीनियस इसमें डिटर्मिनेट आप नहीं करते, तो जो सेकंड ऑप्शन है बिल्कुल राइट। उसके बाद जो है लास्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, कौन सा है, Which of the following statement AK model is false, कौन सी बात है जो इसकी गलत है? They, the, uh, they assume the production function shift upward when stock of physical capital increase, बिल्कुल राइट है। The suggest that if the level of investment is higher than depreciation then there is could be sustained growth। हाँ जी, ये बात हमने की थी। जो इन्वेस्टमेंट है वो क्या होती है, जो एस, अ, है वो ग्रेटर देन क्या होता है, डेप्रिसिएशन होता है। यहाँ पे ऐसा आएगा, सॉरी, तो इससे क्या होता है, हायर होती रहती है ग्रोथ रेट, सस्टेन्ड रहती है उससे। They are called endogenous growth theory, बिल्कुल राइट है, एंडोजीनियस है। उसके बाद they argue that increasing the saving ratio will have only a temporary effect. देखिए इसमें हमने पहले ही बात की थी, परमानेंट इफेक्ट होता है ना कि टेम्परेरी। तो ये जो लास्ट डी ऑप्शन है वो फॉल्स है इसके अकॉर्डिंग। सो जो डी ऑप्शन है इसको आप लोग टिक करेंगे, ठीक है। तो इसके जो आंसर की है वो हमें यहाँ पे गिवन है, सभी के आंसर मिलते हैं नेक्स्ट ग्रोथ डेवलपमेंट की नेक्स्ट थ्योरी के साथ। और प्लीज़ फीडबैक ज़रूर दीजिए अपना, कोई भी डाउट हो तो comment box में।